हेलो गाइज, मैं हूं मनीष वर्मा और आपका हमारे चैनल Learn Of Techno पर स्वागत है। डियर फ्रेंड, आज ये हमारा वीडियो जो रहेगा ये CITS CTI से रिलेटेड रहेगा, जिसमें हम जानेंगे उसकी एडमिशन फॉर्म 2021 की उसकी डेट आई है या नहीं आई है, अगर नहीं आई है तो कब तक आने वाली है, कैसे हम उसकी साइट पर विजिट कर सकते हैं, ऑफिशियल साइट उसकी क्या रहती है। जैसा कि मैंने कुछ डिटेल्स आपको पीछे की वीडियो में भी दिया था, लेकिन आज कुछ नए अपडेट्स निकल कर आए हैं तो उसी से रिलेटेड हमारा वीडियो रहेगा। तो वीडियो पर एंड तक बने रहिएगा तो आपको पता चल जाएगा कि क्लियरली जो अभी अपडेट जो आया है नेक्स्ट, वो क्या अपडेट आया है, क्या वो आपके लिए इम्पोर्टेंट है या नहीं है। अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा, ठीक है। तो जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि आपको कुछ नहीं करना है, सिंपली आपको गूगल ओपन करना है। गूगल पर जाकर आपको सर्च करना है nimionlineadmission.in, ठीक है, nimionlineadmission.in, वहां पर आएगा डॉट इन 2021, उस पर क्लिक करना है और आपको सर्च कर देना है, ठीक है। उसके बाद में जो डिटेल्स निकल के आएगी, उसके बाद में जो डिटेल्स निकल के आएगी उसमें आपको पहली साइट पर जाना है। सबसे फर्स्ट जो साइट आएगी CITS online admission website, उसके ऊपर आपको जाना है। नीचे और भी बहुत सी साइट्स आती हैं लेकिन उन पर आपको विजिट नहीं करना है, उसमें अलग अलग चीज़ें दी हुई आपको मिल जाएगी। लेकिन जो ऑफिशियल साइट जो रहती है, जो मेन जो साइट है वो यही है, CITS online admission website, ठीक है। इसके ऊपर जब आप क्लिक करेंगे तो हमारा नेक्स्ट पेज खुलकर आएगा इस टाइप का, ठीक है। अब ये नेक्स्ट पेज इस टाइप का खुलकर आ रहा है। तो पीछे की वीडियो में आपने देखा था कि यहाँ पर आपको कुछ 2020 से रिलेटेड कुछ नोटिफिकेशन दिखा रहा था, ठीक है। इस जगह पर आपको क्या दिखा रहा था, कुछ 2020 से रिलेटेड नोटिफिकेशन दिखा रहा था, ठीक है। लेकिन अभी यहाँ पर लिख कर आ रहा है RPL supplementary exam registration, ठीक है। क्या लिख कर आ रहा है, RPL सप्लीमेंट्री एग्जाम रजिस्ट्रेशन। तो डियर फ्रेंड, ये सप्लीमेंट्री एग्जाम रजिस्ट्रेशन कौन सा है, तो इसके बारे में मैं थोड़ा सा आपको बता देता हूँ कि आरपीएल क्या चीज़ है। तो आरपीएल एक CITS के अंदर ही होता है, एक टाइप का कोर्स रहता है, उसका एग्जाम भी होता है, जिसमें क्या है कि CTI का एग्जाम आप आरपीएल के माध्यम से भी दे सकते हैं। तो 2019 में, यानी कि जो मई जून 2019 में एग्जाम हुए थे आरपीएल के द्वारा, तो जिन स्टूडेंट्स ने आरपीएल दो सॉरी आरपीएल के द्वारा मई जून में 2019 में जिन्होंने एग्जाम दिए थे और वो कोई एग्जाम में रह गए हैं, उनकी सप्लीमेंट्री आ गई है, तो उनके क्या है अभी रजिस्ट्रेशन हो रहा है एग्जाम के लिए, यानी कि उनको एक बार फिर से मौका दिया जा रहा है इतने टाइम के बाद कि वो अपने एग्जाम को क्लियर करे और अपने अपने नेक्स्ट स्टेप की ओर बढ़े, ठीक है। तो जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे, जैसे कि आपने अगर एग्जाम दिया है 2019 में, तो उन स्टूडेंट्स के लिए इम्पोर्टेंट चीज़ है। इसके अलावा मैं बता देता हूँ आपको वीडियो के एंड तक आपको पता चल जाएगा कि Cti के जो 2021 के जो एग्जाम फॉर्म है, सॉरी एडमिशन फॉर्म है, उसकी डेट कब तक आएगी। तो वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। वीडियो अगर आपको अच्छा लग रहा है तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, ठीक है। और अगर आप चैनल पर न्यू व्यूवर हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। CTI से रिलेटेड आपको हर अपडेट हमारे चैनल पर मिलेगी। इसके अलावा ITI का फुल कोर्स आपको मिल जाएगा, जैसे थ्योरी, मैथ, ड्राइंग की क्लासेस रहेगी। साथ ही जॉब से रिक्वायरमेंट, जैसे कि न्यू रिक्वायरमेंट कोई निकल कर आती है जॉब से रिलेटेड, उसका वीडियो भी हमारे चैनल पर आपको मिल जाता है। यानी कि आपको सभी टाइप की जानकारी एक ही चैनल पर मिल सकती है। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है डियर फ्रेंड। अब बात करते हैं आरपीएल की। तो आरपीएल के जो एग्जाम हुए थे मई जून 2019 में, उनके एग्जाम के रजिस्ट्रेशन हो रहे हैं अभी, जिनकी सप्लीमेंट्री आई थी। तो अगर आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो नेक्स्ट जो हमारा इंटरफेस खुलकर आएगा वो इस टाइप का इंटरफेस आपके सामने खुलकर आएगा, ठीक है। यहाँ पर इन्होंने लिख रखा है ensure you have participated RPL exam conducted before during 2019, यानी कि 2019 में जो आपने 2019 से पहले आरपीएल के जो एग्जाम हुए थे उनमें अगर आपने भाग लिया है तो उन्हीं स्टूडेंट्स के लिए है, क्योंकि ये सप्लीमेंट्री फॉर्म के लिए है, ठीक है। तो ये क्या एक बार फिर से मौका दिया जा रहा है। तो कहने के मतलब ये है डियर फ्रेंड कि पीछे के जो भी स्टूडेंट्स रह रहे हैं, जो भी एग्जाम्स जो क्लियर नहीं हुए कोविड के चलते, तो क्या है गवर्नमेंट एक बार उन्हीं को क्या क्लियर किए जा रही है, ठीक है। तो जैसे ये सब क्लियर हो जाता है, जैसे कि पहले 2020 के एडमिशन अटके हुए थे तो उनको क्लियर किया, अब क्या 2019 वाले स्टूडेंट्स को एक बार मौका दिया जा रहा है कि वो अपनी Cti क्लियर कर ले, पास आउट कर ले। तो उसके बाद में जैसे नेक्स्ट अपडेट आती है तो 90% चांसेस रहते हैं कि 2021 के जो एडमिशन फॉर्म रहेंगी उन्हीं की डेट निकल कर आएगी, ठीक है। तो अगर आप चेक करना चाहते हैं खुद से तो ऑफिशियल वेबसाइट मैंने आपको बता दी है, डिस्क्रिप्शन में भी आपको ये ऑफिशियल वेबसाइट मिल जाएगी, वहां से आप विजिट कर सकते हैं। और अगर आप हमारे चैनल पर रहना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटे के ऑल के बटन को प्रेस कर लीजिए, बेल आइकन को, ताकि आपको क्या नोटिफिकेशन है वो सबसे पहले आपको मिल सके, ठीक है। इसके अलावा हमारे चैनल पर एक क्विज चलती है जो हर शाम लगभग छः बजे आपको एक क्वेश्चन मिलता है, उस क्वेश्चन का आंसर आपको नेक्स्ट डे मिल जाता है, ठीक है। आपको उसमें पोल करना रहता है, जो भी आंसर आपको करेक्ट लगता है तो उसको आप पोल कर सकते हैं, उसको आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। डेली एक क्वेश्चन रहेगा और उस क्वेश्चन का आंसर है वो नेक्स्ट डे वाले क्वेश्चन के साथ आपको मिल जाता है। इसके अलावा हर शाम आठ बजे हमारे चैनल पर एक नया वीडियो अपलोड होता है, वो रहेगा ओनली ITI से रिलेटेड, यानी कि थ्योरी का रहेगा या ड्राइंग का। अभी दो ही सब्जेक्ट चल रहे हैं जिनके फाइव फाइव लेसन है वो क्लियर हो चुके हैं, ठीक है। इसके बाद में जैसे ही कोई मैथ का अच्छा टीचर में रहता है, मिलता है, तो आपको मैथ की क्लासें भी हमारे चैनल पर मिल जाएगी, ठीक है डियर फ्रेंड। तो आशा करता हूँ आपको इसकी जानकारी वो पूरी मिल गई है। वीडियो अच्छा लगता है तो अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर कर दीजिए और लाइक के बटन को प्रेस कर दीजिए। Wish you all the best.